हेलो दोस्तो नमस्कार on digital youtube चानल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तो कुछ दिनों से whatsapp पर या social media account पर बहुत सारे messages दोस्तो मिल रहे हैं और ये message जो paper cutting है बहुत ही ज़ादा तेजी से viral हो रहा है इसमें बताया जा रहा है कि UIDAI के निर्देश 15 दिन की महलत ये जो news आया है दोस्तो आप देख सकते हैं सितंबर 15 तारिक को 2022 में और ये बता रहा है कि अब 5 साल से कम IU के बच्चों के ही बनेंगे आधार काड साथी आधार update का काम जारी रहेगा मतलब 5 साल से उपर का जो बच्चा है उसका दोस्तो आप आधार काड नहीं बनेगा तो क्या ये सही news है या फिर ये कोई जूट news है इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे क्योंकि बहुत सारे लोग घबरात गये हैं और साथी जैसे ही मेरे whatsapp पर ये message आया तो मुझे भी दोस्तो आजानक जो है थोड़ा सा घबराहट लेगा कि क्या ये 5 साल से उपर के बच्चों का आधार काड बनेगा या नहीं बनेगा इस पर बहुत ज़्यादा ये तेजी से वाइरल हो रहा है message तो इसी को हम दोस्तो चेक करने वाले हैं कि क्या ये सही है या जलत है क्या सच में UID AI की तरफ से निर्देश आया हुआ है क्योंकि ये paper cutting अभी बहुत ज़्यादा तेजी से वाइरल किया जा रहा है और इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों ये भी बता दिया गया है कि देश में 93 परतिसत लोगों के बन चुके हैं आधार काड और यहां पर बता जा रहा है कि क्यूं नहीं बनेगा 5 साल से उपर के बच्चों का अधार काड तो ये आप पढ़ सकते हैं इस वीडियो को रोक लीजेगा मैं यहां पर अभी पूरा नहीं पढ़ रहा हूँ सबसे पहले तो हम चेक करते हैं कि क्या सच में ये मैसेज जो ग्रूप में भेजा जा रहा है या फिर वाट्सव पे सियर किया जा रह ताकि CSC से जोड़ी जैसे ही में कोई नहा वीडियो फोस्ट करूँगा तो सबसे पहले नॉटिफिकेशन आपको मिल सकें दोस्तो मैंने यहां पर यू आईडी ए डॉट जी ओभी डॉट इन का जो ओफिसियल वेबसाइट है आधार यू आईडी आई का इसमें मैंने चेक ट्यूटर है अधार का इसमें भी दोस्तों आपको अपडेट मिलते रहता है अगर आप अभी तक फॉलो नहीं किया है तो ट्यूटर पर फॉलो कर सकते हैं क्योंकि यहां पर जो है लगातार अपडेट मिलते रहता है आधार से जोड़ी कोई भी नए अपडेट आता है तो तो किसी भी परकार का यहाँ पर कोई ऐसा बात नहीं बताया गया है नहीं कोई निर्देश निकाला गया है जिसमें लिखा हो कि अब एक अक्टूबर के बाद से आप पांच वर्सों से उपर का अधार काड नहीं बना सकते हैं तो बहुत सारे लोग जो है परिसान हैं दोस्तों मान लिजे जिनके बच्चे हैं पांच साल के उपर हैं और वो अभी तक अधार काड नहीं बनवाए हैं चाहे वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे हैं तो वो घबरा गया है कि क्या सच में अधार काड नहीं बनेगा तो फिर आपको पता हुगा कि आज के टाइम में अधार काड के बिना कोई भी काम नहीं हो रहा है चाहे कोई गौबर्मेंट का रिलेटेट काम हो या कोई प्राइवेट रिलेटेट कोई काम हो सब चीज में अधार काड आपको देना पड़ता है तो दोस्तों आप सभी को बता दो कि आप बिल्कुल निश्यत रहिए अगर फिर भी आप अपने तरब से कोई भी information चाहते हैं तो 1947 आधार का जो official website पर इनका number भी लिखा हुआ है इस number पर आप contact कर सकते हैं यह toll free number है 1947 पर call करके आप information भी ले सकते हैं कोई भी ऐसा अभी तक update नहीं दिया गया है कि एक अक्टूबर से पांच बर से उपर का अधार काड नहीं बनेगा अब बात करते हैं कि यह message जो इतना ज़्यादा वाइरल हो रहा है यह क्यों वाइरल हो रहा है देखे क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि एक अक्टूबर से आधार काड जो है नया नहीं बनेगा मतलब दूस्तूब आप समझ सकते हैं कि अभी सप्टमर का अपडेट कहां से मिलता है लेकिन फाइनली आप बिल्कुल घबराएं नहीं ऐसा कोई भी अपडेट नहीं आया है यूँ आईडी याई की तरफ से कोई भी इंफॉर्मेशन आता है तो हमारे चैनल पर चल से जल आपको अपडेट किया जाएगा इसके लिए आप चैनल को स इसको मैसेज कर रहे हैं अलग-अलग गृपों में फरवड कर रहे हैं तो आपको बता दो दोस्तों हो सकता है ये कभी पहले का कोई पेपर कटिंग होगा जिसमें इडिटेट होगा मतलब इसमें इडिट करके ये लोगों को मतलब हो सकता है ड्राने के लिए या फिर इसे वाइरल करने के लिए कुछ इस प्रकार से इडिटेट किया गया है तो बिल्कुल भी दोस्तों कोई ओफिसियल अपडेट अभी तक नहीं आया है अगर कोई इंफर्मेशन आता है तो इस जानल पर आपको अपडेट कर दिया जाएगा चले दोस्तों मिलेंगे नेक्स वीड वीड़ कर दोस्तों आता है इंफर्मेशन आता है इंफर्मेशन प्रकार के पार जाबेटय।